गुट बॉनिंग अप्रिवन कैसे हैं आप सभी आई होब सभी बहुत अच्छे होंगे तो टुड़े इस थर्टीएथ ओफ सेप्टेमबर 2022 और डे हैं फ्राइडे लास्ट डे है इस मंत का और आज हम लोग जबो मनाते हैं बिश्व समुद्री दिवस मैं जबो यह क्यों बत थी और पिछले कर जबो हम लोग ने एक बहुती इंपॉर्टेंट डे जो बनाया था जो कि था वर्ल्ड हर्ट डे वर्ल्ड हर्ट डे जो अपने बनाया था विश्व हिर्दे रिवस और आपको जब याद रखना है कि 29 सेप्टेमबर को जब हम लोग वर्ड हर्ट डे मनात है चलिए हम जोब वो कुछ प्रीवीजियर के कुछी या अपे डिस्कॉस करेंगे उससे पहले जो सेप्टेमबर महीने में जो भी हमने दिन मनाये कुछ इंपॉर्टेंट डे जो वो डिसकॉस कर लेते हैं जैसे कि सेप्टेमबर का जो फर्स्ट सप्ता होता है एक से साथ स हम साथ में आम लोगों मनाते हैं सेकिड सेथैंबर को उसी के बीच में हमने मनाया को विश्व नादियल दिवस भी अम लोग बनाते हैं जो कि मेरे कहाल से ज्यादा दिवस भी बनाते हैं साथ में 5 सेप्टेंबर को और इसी के साथ जो आपको यान रखना है कि टीचर डे जो वो किसके जनब दिवस पर बनाया जाता है सब्सक्राइबण 12 सेपटेंबर ओर 15 इप इप 821 path 15 सप्तेंबर को हम लग जोगों इंजीनियर इन Даug नेक्स्ट सिक्स्टींश सब्देमबर यद bıट विद जो कि हमारे लिए काफी इंपर्टन जुआए है ऐसका थे मुरब ऑति विश्ञां गूש Σबसे ने बीकौने सेह में धख़लानी दिसक्राइग STS प्रेटन को बढ़ावा देने के लिए तो उत्राखंट 28 सेप्टेंबर जो कि हम लोग बनाते हैं विश्व रैवीज रैवीज दिवर्स और 29 को तो आज है और वर्ल्ड हर्टडी ठीक है और 30 सेप्टेंबर मैंने आको उता दिया विश्व समुद्र रिवर्स मनाया जाता है और और साथ ही जो वो पिछले कर लेकर कम्यूनिटी से जो मैंने कोश्चीन पूछा था नए जो सीडियेस हमारे बने है जो कि सेकिंड चीफ आफ डिवेंस बत तो इसके बाद जो सेकिंड जो सीडियेस बने हमारे बेर इंपोर्टेंट लेफटनेट जनरल अनिल चोहान तो यह भी बेर इंपोर्टेंट कोश्चीन है और किसी एकसाम में जिरूर जो बन सकते हैं और साथ ही जो वो एक अक्टूबर से यानि कि कल से जो नए जो भी गई जी-आई बने हैं यह ऑटनी जनल अफ इंडिया तो वह भी बर इंपोर्टेंट कोश्चीन है और नए जो अटनी जनल अफ इंडिया बने है जो प्रकित सम विदहनी की बोडि है तो वह बने है वैंकटर मनी वी आवई वी एन के ए टी ए आर ए वेंक्टर मनी एम ए एन आई वेंक्टर मनी तेके आर लगा दो पहले आर वेंक्टर मनी जो वो नए बने है यू अटॉन ज़र्नल ऑफ इंडिया तो एब बेर इंपॉर्टर कोशिन बन जाता है चलिए अब कुछ कोशिन जो यहां पर डिसकस करते हैं पिछले टॉपिक में हमने बलड के बारे में डिसकस किया था तो उसी से लिए टोशिन है हीमोगलोबिन हैस हाइस्ट एफिनिटी फावर तो जो बहुत कर्बबन मोनोकसाइड के प्रति जोब होती है नेक्स्ट कोशिन है नंबर ऑफ टीथ विच अविच अविच इन मैन आ कुछ कोशिन हमने रहें जैसे बलड के बारे में डिसकस की था तो कैuba के देश्ट करते हैं या एक कान सी बिटामीन जो प्लै के लिए जुरूरी होती है तो बेर इंपोर्टेंट कोशी ने पहले अगसा में पुछा आ चुका है विटामिन के और विटामिन के का जो जो नाम है वो है पी एच वाई एल ओ क्यू यू आई एन ओनी ठीक है कहां चला गया एक मिनट मैं फिर से लिए आँ पी एच वाई एल ओ क्यू यू आई अन आप को स्पेलिंग जो बोचेक कर सकते हैं इसको बोलते हैं विटामिन के का जो बो नाम है साइनिक नाम जो हम बोलते हैं फिलो क्यू नॉन और नेक्स्ट अगर आपसे बुछे क्यूंकि हर्ट थे भी हमने जो बो आज होज हर्ट बना रहे हैं यू लकुश हर्ट फॉर हर्ट तो सबसे हैने जो हर्ट transplant किया गया था human के अंतर ठीक है वो जो वो किस ने किया था तो वो किया था Christian Bernard ने ठीक है Christian Bernard ने जो वो किया था और इसने जो वो ए खुद के ही भाई पर जो वो ए experiment किया था और आपने सुना होगा कि हमारे और सूर का जो brain होता है सुरी हार्ट होता है वो जो जब उसका जो वो स्ट्रक्चर लगए सेम ही होता है ठीक है तो उसको जो टांस्प्रांट भी किया गया था तो यह जो वो जो जिस पर भी जो वो किया था बहुत मर गया था इसको भी आप याद रख सकते हैं नेक्स्ट कुश्टिंग आप से पुछासता है कि ब्लेट में अगर ग्लुकोज स्ट्री अब ब्लेट में अगर ग्लुकोज कम हो जाए तो उसको जब वह हाईपो गलासीमिया बोलते है गलाइक है है इसको बोल सेल में कम सबसे बड़ा होता है मोन साइट होता है मोन conocyte और आपसो alarm किकी हमारे अंदर रोता है ज़िसका बाहर होता है जो उपन सेस्टम होता है तो यह होता है प्रॉंस का प्रॉंस आपने देखें गए जिसको हिंदी में जिंगे बोलते हैं एक जो वो इंपोर्टेंट जो आप ऐसे एफेक्ट जो याद रखते हैं कि अगर हमारे बॉड़ी से अगर ब्लड जो निकाला जाए तो कितने टाइम तक जो वो उसको रखा जा है ठीक है 40 तीन तक जबो सैंल है और पिछे पार्त में प्रचाज़ की बी की ती एक कुछीं और फुच इस हेसले जैसे हमारे blood के अंगर हीमोग्लोविन होता है तिके रZe रच होता है एक योक्व होते हैン ध्याक टिक है उनका अमल के उच्छ स्थर के कारण जोगो होता है तो यह गठिया हो जाता है गौट हो जाता है अच्छा ए नहीं अगले वाला बोल रहा था मैं कुछ इंट्रस्टिंग वह पस्तुज वह तिदिक गर्मी सेन कर जड़ी होगी जोगो ज्यादा गर्मी सेन नहीं कर सकता है तुझी है गए की जबsil जयादा मोटी चर्वी नहीं होती है गधे की घ 포인 who भी मुझे लगता है कि मोटी चर्वी होती है उसकी और बक्री की ज़्यादा मोटी चर्वी नहीं होती तो बक्री जो इसका सही आंसर होना था और ऑफिसल आंसर की में भी बक्री ही है ठीक है जाता है ठीक है जैसे हम गर्म गर्म दूद की बार ऐसा होता है तो इसका सही आंसर होगा क्यों होता है कि उस्मा का जो पानी होके बीस्तार होता है यहां पर बिश्टार होता है क्योंकि इसमें जब हम मतलब कि हॉट लिकुड जो इसमें जो भी डालते हैं पानी होगा चाहे वो दूध होगा ठीक है तो बाकी अगर कोई कोशिण इसमें जो जैसे बलड के बारे में हैं पहले डिसकस कर चुक है इसलिए जब हो जाद हमने यह दो जो में टॉपिक लाएंगे आँए नेक्स्ट एक दो दिन में जो हमने इसको डिसकस करेंगे ताकि एक्साम का पता लग जाता है की कैसे कैसे कोशिण पूछे जा रहे हैं फिर जो उनहीं को डिसकस करना है ज्यादा मतलब यह स्मार्ट स्टडी जो बोलते हैं सारा अक्षन जो वो जुरूर होगी ओके थैंक यू एंड हैव नाइस देए